सुप्रभात बच्चों, आज हम सभी हिंदी व्याकरण में अध्याय तेरह, जिसका नाम है संख्या, इसकी एक्सरसाइज बुक में करेंगे। तो हमारी अभ्यास संख्या का है, दिए गए चित्र में कुछ अंक हिंदी के छिपे हुए हैं। अंकों को पहचान कर उन्हें दिए गए स्थान पर लिखिए, तत्पश्चात उन्हें शब्दों में भी लिखिए। यहाँ पर देख रहे हैं आप इस चित्र में, जैसे कि ये अंक लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, ये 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 और ये। इन सारे अंकों को आपको अंक की जगह पर लिखना है इस तरह से, और शब्द को फिर उनके शब्द को शब्द वाली लाइन में लिखना है। तो सबसे पहले हम सीक्वेंस से चलते हैं, जैसे वन टू थ्री होता है, ऐसे ही हम सबसे पहले जो आएगा उसे लेंगे। जैसे कि आप कहते हैं ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री को अंक होगा क्या, तेईस। तो सबसे पहले हम तेईस लिखेंगे और तेईस को शब्दों में इस तरह से लिखेंगे। इसी तरह से उसके बाद आएगा हमारा चौबीस, चौबीस यहाँ लिखेंगे और चौबीस शब्द में इस तरह से लिखेंगे। फिर इसके बाद हम देखते हैं क्या आएगा, पच्चीस। तो पच्चीस को आप ऐसे लिखेंगे और शब्द में इस तरह से। इसी तरह से पच्चीस के बाद अब क्या आता है, पच्चीस के बाद आएगा सत्ताईस। ये सत्ताईस अंक और ये शब्द में इस तरह से। अब सत्ताईस के बाद क्या आएगा, अब आएगा पैंतीस। पैंतीस अंक में इस तरह से और शब्द में इस तरह से। इसके बाद पैंतीस के बाद हम देखते हैं तो कौन सी गिनती होगी, छत्तीस। तो छत्तीस इस तरह से और शब्द में इस तरह से लिखेंगे। इसी तरह छत्तीस के बाद हमारे पास क्या क्या बचा, हमारे पास बचा चवालीस। सबसे पहले चवालीस आएगा, चवालीस को इस तरह से अंक में, फिर शब्द में इस तरह से। और फिर लास्ट और अंतिम हमारे पास बचा अड़तालीस। अड़तालीस को हम अंक में इस तरह से लिखेंगे और, और शब्द में इस तरह से। Thank you.